प्रस्तुत है कहानी बड़े घर की बेटी। लेखक हैं मुंशी प्रेमचंद जी। बेनीमाधव सिंह गौरीपुर गांव के जमींदार और नंबरदार थे। उनके पितामह किसी समय बड़े धन धान्य संपन्न थे। गांव का पक्का तालाब और मंदिर जिनकी अब मरम्मत भी मुश्किल थी, उन्हीं के कीर्ति स्तंभ थे। कहते हैं इस दरवाजे पर हाथी झूमता था। अब उसकी जगह एक बूढ़ी भैंस थी, जिसके शरीर में अस्थि पंजर के सिवा और कुछ न शेष था। पर वह दूध शायद बहुत ज़्यादा देती थी, क्योंकि एक न एक आदमी हांडी लिए उसके सर पे सवार ही रहता था। बेनीमाधव सिंह अपनी आधी से ज़्यादा संपत्ति वकीलों के भेंट कर चुके थे। उनकी वर्तमान आय एक हज़ार रुपये वार्षिक से अधिक ना थी। छोटा लड़का लालबिहारी सिंह दोहरी बदन का सजीला जवान था, चौड़ी छाती। भैंस का दो सेर ताज़ा दूध वह उठकर सवेरे ही पी जाता था। श्रीकंठ सिंह की दशा बिल्कुल विपरीत। इन नेत्रप्रिय गुणों को उन्होंने बीए की इन्हीं दो अक्षरों पर न्यौछावर कर दिया था। इन दो अक्षरों ने उनके शरीर को निर्बल और चेहरे को कांतिहीन बना दिया था। उसने बहुत दिनों के परिश्रम और उद्योग के बाद बीए की डिग्री प्राप्त की थी। अब एक दफ्तर में नौकर था। इसे वैदिक ग्रंथों पर उनका विशेष प्रेम था। आयुर्वेदिक औषधियों पर उनका अधिक विश्वास था। शाम सवेरे उनके कमरे में प्राय खरल की सुरीली कर्ण मधुर ध्वनि सुनाई दिया करती थी। लाहौर और कलकत्ते के वैद्यों से बड़ी लिखा पढ़ी रहती थी। श्रीकंठ इस अंग्रेजी डिग्री के अधिपति होते हुए भी अंग्रेजी सामाजिक प्रथाओं के विशेष प्रेमी न थे, बल्कि वह बहुधा बड़े जोर से उसकी निंदा और तिरस्कार किया करते थे। दशहरे के दिनों में वह बड़े उत्साह से रामलीला होती और वह स्वयं किसी न किसी पात्र का पार्ट लेते। गौरीपुर में रामलीला के वही जन्मदाता थे। प्राचीन हिंदू सभ्यता का गुणगान धार्मिकता का प्रधान अंग था। सम्मिलित कुटुंब के वह एकमात्र उपासक थे। आजकल स्त्रियों को कुटुंब को कुटुंब में मिलजुल कर रहने की जो अरुचि होती है, उसे वह जाति और देश दोनों के लिए हानिकारक समझते थे। यही कारण था कि गांव की ललाइनें उनकी निंदक थी। कोई कोई तो उन्हें अपना शत्रु समझने में संकोच न करती। स्वयं उनकी पत्नी को ही इस विषय में उनसे विरोध था। यह इसलिए नहीं कि उसे अपने सास ससुर देवर या जेठ से अधिक घृणा थी, बल्कि उसका विचार था कि यदि बहुत कुछ सहने और तरह देने पर भी परिवार के साथ निर्वाह ना हो सके तो आए दिन की कलह से जीवन को नष्ट करने की अपेक्षा यही उत्तम है कि अपनी खिचड़ी अलग पकाई जाए।
आनंदी एक बड़े ऊँचे कुल की लड़की थी। उसके बाप एक छोटी सी रियासत के ताल्लुकदार थे। विशाल भवन, एक हाथी, तीन कुत्ते, बाज, बहरी, शिकरे, झाड़ फानूस, ऑनरेरी मजिस्ट्रेट और ऋण, जो एक प्रतिष्ठित ताल्लुकदार के भोग्य पदार्थ हैं, सभी यहाँ विद्यमान थे। बड़े उदार चित्त और प्रतिभाशाली पुरुष थे, पर दुर्भाग्य से लड़का एक भी ना था। सात लड़कियाँ हुईं और दैव योग्य से सबकी सब जीवित रही। पहली उमंग में तो उन्होंने तीन बहाल दिल खोल कर किए, पर पंद्रह बीस हजार रुपयों का कर्ज सिर पर हो गया तो आँखें खुली, हाथ समेट लिया। आनंदी चौथी लड़की थी। वह अपनी सब बहनों से अधिक रूपवती और गुणवती थी। इससे ठाकुर भूप सिंह उसे बहुत प्यार करते थे। सुंदर संतान को कदाचित उसके माता पिता भी अधिक चाहते हैं। ठाकुर साहब बड़े धर्म संकट में थे कि इसका विवाह कहाँ करूँ। ना तो यही चाहते थे कि ऋण का बोझ बढ़े और ना यह स्वीकार था कि उसे अपने को भाग्यहीन समझना पड़े। एक दिन श्रीकंठ उनके पास किसी चंदे का रुपए मांगने आए। शायद नागरी प्रचार का चंदा था। भूप सिंह उनके स्वभाव पर रीझ गए और धूमधाम से श्रीकंठ सिंह का आनंदी के साथ ब्याह हो गया। आनंदी अपने नए घर में आई तो यहाँ का रंग ढंग ही कुछ और दिखा। जिस टीम टाम की उसे बचपन से आदत पड़ी हुई थी, यहाँ मानो नाम मात्र भी ना थी। हाथी घोड़ों का तो क्या ही कहना, कोई सजी हुई सुंदर बहली तक ना थी। रेशमी सलीपर साथ लाई थी, पर यहाँ बाग कहाँ। मकान में खिड़कियाँ तक ना थी, न ज़मीन पर फर्श था। यह एक सीधा साधा देहाती गृहस्थी का मकान था। किंतु आनंदी ने थोड़े ही दिनों में अपने को इस नई अवस्था के ऐसा अनुकूल बना लिया, मानो उसने विलास के समान कभी देखे ही ना थे। एक दिन दोपहर के समय लाला बिहारी सिंह दो चिड़िया लिए हुए आए और भावत से बोला, जल्दी से पका दो, मुझे बहुत भूख लगी है। आनंदी भोजन बनाकर उसकी राह देख रही थी। अब वह नया व्यंजन बनाने बैठी। हांडी में देखा तो घी पाव भर से अधिक ना था। बड़े घर की बेटी किफ़ायत क्या जाने, उसने सारा घी मांस में उड़ेल दिया। लाला बिहारी खाने बैठा तो दाल में घी ना था। बोला, दाल में घी क्यों नहीं छोड़ा? आनंदी ने कहा, घी सब मांस में पड़ गया। लाला बिहारी जोर से बोला, अभी परसों ही तो घी लाया था, इतना जल्द उठ गया।
आनंदी ने उत्तर दिया, आज तो कुछ पाव भर ही रहा होगा, वह सब मैंने मांस में डाल दिया। जिस तरह सूखी लकड़ी जल्दी से जल उठती है, उसी तरह क्षुधा से बावला मनुष्य जरा जरा सी बात पर तिनक जाता है। लाल बिहारी को भावज की यह ढिठाई बहुत बुरी लगी। तिनक कर बोला, मैं के तो चाहे घी की नदी बहती हो। स्त्री गालियां सह लेती हैं, मार भी सह लेती हैं, पर मैके की निंदा उनसे सही नहीं जाती। आनंदी मुंह फेर कर बोली, हाथी मरा भी हो तो नौ लाख का, वहाँ इतना घी नित्य नाही कहार खा जाते हैं। लाल बिहारी जल गया, थाली उठाकर पलट दी और बोला, जी चाहता है जी पकड़ कर खींच लूं। आनंदी को भी क्रोध आ गया, मुंह लाल कर कर बोली, वह होते तो आज इनको मज़ा चखा देती। अब अपढ़ उजड़ ठाकुर से ना रहा गया। उसकी स्त्री एक साधारण जमींदार की बेटी थी, जब जी चाहता उस पर हाथ साफ कर लिया करता था। खड़ा उठाकर आनंदी की ओर जोर से फेंकी और बोला, जिसके गुमान पर भूली हुई हो उसे भी देखूंगा और तुम्हें भी। आनंदी ने हाथ से खड़ाऊ रोकी, सिर बच गया, पर उंगली में बड़ी चोट आई। क्रोध के मारे हवा से हिलते पत्ते की भांति कांपती हुई अपने कमरे में आकर खड़ी हो गई। स्त्री का बल और साहस, मान और मर्यादा पति तक है। उसे अपने पति के ही बल का घमंड होता है। आनंदी खून का घूंट पीकर रह गई। श्रीकंठ सिंह शनिवार को घर आया करते थे। बृहस्पति को यह घटना हुई थी। दो दिन तक आनंदी कोप भवन में रही, ना कुछ खाया ना पिया, उनकी बाट देखती रही। अंत में शनिवार को वह नियमकुल संध्या समय घर आए और बाहर बैठकर कुछ इधर उधर की बातें, कुछ देश काल संबंधी समाचार तथा कुछ नए मुकदमों की आदि की चर्चा करने लगे। यह वार्तालाप दस बजे रात तक होता रहा। गांव के भद्र पुरुषों को इन बातों में ऐसा आनंद मिलता था कि खाने पीने की सुध भी नहीं रहती थी। श्रीकंठ को पिंड छुड़ाना मुश्किल हो जाता था। ये दो तीन घंटे आनंदी ने बड़े कष्ट से काटे। किसी तरह भोजन का समय आया तो लाल बिहारी ने कहा, भैया आप ज़रा भाभी को समझा दीजिए कि मुंह संभाल कर बातचीत किया करे, नहीं तो एक दिन अनर्थ हो जाएगा। बेनीमाधव सिंह ने बेटे की ओर साक्षी दी, हाँ, बहू बेटियों का यह स्वभाव अच्छा नहीं कि मर्दों के मुंह लगे। लाल बिहारी, वह बड़े घर की बेटी है तो हम भी कोई कुर्मी कहार नहीं है। श्रीकंठ ने चिंतित स्वर से पूछा, आखिर बात क्या हुई? लाल बिहारी ने कहा, कुछ भी नहीं, यूं ही आप ही आप उलझ पड़ी। मैके के सामने हम लोगों को कुछ नहीं समझती। श्रीकंठ खा पीकर आनंदी के पास गए। वह भरी बैठी थी। यह हजरत भी कुछ तीखे थे। आनंदी से पूछा, चित्त तो प्रसन्न है?
श्रीकंठ बोले, बहुत प्रसन्न है, पर तुमने आजकल घर में यह क्या उपद्रव मचा रखा है? आनंदी की त्योरियों पर बल पड़ गए। झुंझलाहट के मारे बदन में ज्वाला सी दहक उठी। बोली, जिसने तुमसे यह, तुम्हें यह आग लगाई है, उसे पाऊँ मुँह झुलस दूँ। श्रीकंठ, इतनी गर्म क्यों हो रही हो? बात क्या हुई? आनंदी, क्या कहूँ, यह मेरे भागे का फेर है, नहीं तो गंवार छोकरा जिसको चपरासीगिरी करने का भी शऊर नहीं, मुझे खड़ाऊ से मारकर यो ना करता। श्रीकंठ, सब हाल साफ साफ कहो तो मालूम हो, मुझे तो कुछ पता ही नहीं। आनंदी, परसों तुम्हारे लाडले भाई ने मुझे मांस पकाने को कहा, घी हांडी में पाव भर से अधिक ना था, वह सब मैंने मांस में डाल दिया। जब खाने बैठा तो कहने लगा कि दाल में घी नहीं है। बस इसी पर मैके को बुरा भला कहने लगा। मुझसे ना रहा गया। मैंने कहा कि वहाँ इतना घी कोई नाई कहार खा जाते थे और किसी को जान भी नहीं पड़ता था। बस इतनी सी बात थी कि उस अन्यायी ने मुझे खड़ाऊं फेंक मारी। यदि हाथ से ना रोकती तो सिर फट जाता। उसी से पूछो, मैंने जो कुछ कहा है वह सच है या झूठ? श्रीकंठ की आँखें लाल हो गई। बोला, यहाँ तक हो गया इस छोकरे का यह साहस? आनंदी स्त्रियों के स्वभाव अनुसार रोने लगी, क्योंकि आँसू उनकी पलकों पर रहते हैं। श्रीकंठ बड़े धैर्यवान और शांतिपूर्वक पुरुष थे। उन्हें कदाचित ही कभी क्रोध आता था। स्त्रियों के आँसू पुरुष की क्रोध अग्नि को बढ़ाने के लिए तेल का काम देते हैं। रात भर करवटें बदलते रहे। उद्विग्नता के कारण पलक तक नहीं झपकी। प्रातःकाल अपने बाप के पास जाकर बोले, दादा, अब इस घर में मेरा निभाना होगा। इस तरह की विद्रोहपूर्ण बातें कहने पर श्रीकंठ ने कितनी ही बार अपने कई मित्रों को आड़े हाथों लिया था, परंतु दुर्भाग्य, आज उन्हें स्वयं वे बातें अपने मुँह से कहनी पड़ी। दूसरों को उपदेश देना भी कितना सहज है। बेनीमाधव सिंह घबरा उठे और बोले, क्यों? इसलिए कि मुझे भी अपनी मान प्रतिष्ठा का कुछ विचार है। आपके घर में अब अन्याय और हठ का प्रकोप हो रहा है। जिनको बड़ों का आदर सम्मान करना चाहिए वे उनके सिर चढ़ते हैं। मैं दूसरे का नौकर ठहरा, घर पर रहता नहीं। यहाँ मेरे पीछे स्त्रियों पर खड़ाऊ और जूतों की बौछार हो रही है। कोई एक की दो कह ले, यहाँ तक कि मैं सह सकता हूँ, किंतु यह कदापि नहीं सह सकता कि मेरे ऊपर लात घूंसे पड़े और मैं दम न मारूं। बेनीमाधव सिंह कुछ जवाब न दे सके। श्रीकंठ सदैव उनका आदर करते थे। उसके ऐसे तेवर देखकर बूढ़ा ठाकुर अवाक रह गया। केवल इतना ही बोला, बेटा, तुम बुद्धिमान होकर ऐसी बातें करते हो। स्त्रियाँ इस तरह घर का नाश कर देती है, उनको बहुत सिर चढ़ाना अच्छा नहीं।
श्रीकंठ, इतना मैं जानता हूँ, आपके आशीर्वाद से ऐसा मूर्ख भी नहीं हूँ। आप स्वयं जानते हैं कि मेरे ही समझाने बुझाने से इस गांव में कई घर संभल गए हैं, पर इस स्त्री की मान प्रतिष्ठा का ईश्वर के दरबार में उदारता हूँ। उसके प्रति ऐसा घोर अन्याय और पशुवत व्यवहार मुझे असह्य है। अब बेनीमाधव सिंह भी घबराए, ऐसी बातें और न सुन सके। बोले, लालबिहारी तुम्हारा भाई है, उससे जब कभी भूल चूक हो उसके कान पकड़ लो, लेकिन श्रीकंठ, लालबिहारी को मैं अब अपना भाई नहीं समझता। बेनीमाधव सिंह, स्त्री के पीछे? श्रीकंठ, नहीं जी, उसकी क्रूरता और अविवेक के कारण। दोनों कुछ देर चुप रहे। ठाकुर साहब लड़के का क्रोध शांत करना चाहते थे, लेकिन यह नहीं स्वीकार करना चाहते थे कि लालबिहारी ने कोई अनुचित काम किया है। इसी बीच में गांव के और कई सज्जन हुक्के चिलम के बहाने वहां आ बैठे। कई स्त्रियों ने जब यह सुना कि श्रीकंठ पत्नी के पीछे पिता से लड़ रहे हैं तो उन्हें बड़ा हर्ष हुआ। दोनों पक्षों की मधुर वाणियाँ सुनने के लिए आत्माएं तिलमिलाने लगीं। गांव में कुछ ऐसे कुटिल मनुष्य भी थे जो इस कुल की नीतिपूर्ण गति पर मन ही मन जलते थे। वह कहा करते थे, श्रीकंठ अपने बाप से दबता है, इसलिए वह दब्बू है। उसने विद्या पढ़ी है, इसलिए वह किताबों का कीड़ा है। बेनीमाधव सिंह उसकी सलाह के बिना कोई काम नहीं करते, यह उनकी मूर्खता है। इन महानुभावों की शुभकामनाएं आज पूरी होती दिखाई दी। कोई हुक्का पीने के बहाने, कोई लगान की रसीद दिखाने के बहाने आ बैठा। बेनीमाधव सिंह पुराने आदमी थे, इन भावों को ताड़ गए। उन्होंने निश्चय किया कि चाहे कुछ क्यों न हो जाए, इन द्रोहियों को ताली बजाने का अवसर न दूंगा। तुरंत कोमल शब्दों में बोले, बेटा, मैं तुमसे बाहर नहीं हूँ, तुम्हारा जो जी चाहे। अब तो लड़के से अपराध हो गया। इलाहाबाद का अनुभव रहित झल्लाया हुआ ग्रेजुएट इस बात को न समझ सका। उसे डिबेटिंग क्लब में अपनी बात पर अड़ने की आदत थी। इन हथकंडों की उसे क्या खबर। बाप ने जिस मतलब से बात पलटी थी वह उसकी समझ में न आई। बोला, लालबिहारी के साथ अब इस घर में मैं नहीं रह सकता। बेनीमाधव, बेटा, बुद्धिमान लोग मूर्खों की बातों पर ध्यान नहीं देते। वह बेसमझ लड़का है, उससे कुछ भूल हुई, उसे तुम बड़े होकर क्षमा कर दो। श्रीकंठ, उसकी इस दुष्टता को मैं कदापि नहीं सह सकता। या तो वो घर में रहेगा या मैं। आपको यदि वह अधिक प्यारा है तो मुझे विदा कीजिए, मैं अपना भार आप संभाल लूँगा। यदि मुझे रखना चाहते हो तो उसे कहिए चला जाए। बस यह मेरा अंतिम निश्चय है। लालबिहारी दरवाजे की चौखट पर चुपचाप खड़े भाई की बातें सुन रहा था।
वह उनका बहुत आदर करता था। उसे कभी इतना साहस न हुआ था कि श्रीखंड के सामने चरपाई पर बैठ जाए, हुक्का पी ले या पान खा ले। बाप का भी वह इतना ही मान करता था। श्रीकंठ का भी उस पर हार्दिक स्नेह था। अपने होश में उन्होंने कभी उसे धुड़का भी ना था। जब वह इलाहाबाद से आते तो उसके लिए कोई ना कोई वस्तु अवश्य लाते। मुगदर की जोड़ी उन्होंने ही तो बनवाई थी। पिछले साल जब उसने अपने से जवान को नाग पंचमी के दिन दंगल में पछाड़ दिया था तो उन्होंने पुलकित होकर अखाड़े में जाकर उसे गले लगा लिया था। पाँच रुपए के पैसे लुटाए थे। ऐसे भाई के मुंह से आज ऐसी हृदय विदारक बात सुनकर लाल बिहारी को बड़ी ग्लानि हुई। वह फूट फूट कर रोने लगा। इसमें संदेह नहीं था कि अपने किए पर पछता रहा था। भाई के आने से एक दिन पहले ही उसकी छाती धड़क रही थी कि देखूं भैया क्या करते हैं, मैं उनके सम्मुख कैसे जाऊंगा, उनसे कैसे बोलूँगा, मेरी आंखें उनके सामने कैसे उठेंगी। उसे समझ न आती थी कि भैया मुझे बुलाकर समझा देंगे। इस आशा के विपरीत आज उसने उन्हें निर्दयता की मूर्ति बने हुए पाया। वह मूर्ख था, परंतु उसका मन कहता था, मेरे भैया मेरे साथ अन्याय नहीं कर सकते। यदि श्रीकंठ उसे अकेले में बुलाकर दो चार बातें कह देते, इतना ही नहीं दो चार तमाचे भी लगा देते तो वह कदाचित उसे इतना दुख न होता। पर भाई का यह कहना कि अब मैं इसकी सूरत नहीं देखना चाहता, लाल बिहारी से सहा न गया। वह रोता हुआ घर आया। कोठरी में जाकर कपड़े पहने, आंखें पोंछी जिसमें जिससे कोई ये ना समझे कि वह रो रहा था। तब आनंदी के द्वार पर आकर बोला, भाभी भैया ने निश्चय किया है कि वह मेरे साथ इस घर में ना रहेंगे। अब वो मेरा मुंह भी ना देखेंगे, इसलिए अब मैं जाता हूँ, उन्हें फिर मुंह ना दिखलाऊंगा। मुझसे जो कुछ अपराध हुआ मुझे क्षमा कर दो। यह कहते कहते लाल बिहारी का गला भर आया। जिस समय लाल बिहारी सिंह सिर झुकाए आनंदी के द्वार पर खड़ा था, उसी समय श्रीकंठ सिंह भी आंखें लाल किए बाहर से आए। भाई को खड़ा देख तो घृणा से आंखें फेर ली और कतरा कर निकल गए, मानो उसकी परछाई से भी दूर भागते हों। आनंदी ने लाल बिहारी की शिकायत तो की थी, लेकिन अब मन में पछता रही थी। यह स्वभाव से ही दयावती थी, उसे उसका तनिक भी ध्यान न था कि बात इतनी बढ़ जाएगी। वह मन ही मन में अपने पति पर झुंझला रही थी कि यह इतने गर्म क्यों हो गए। उस पर यह भय भी लगा हुआ था कि कहीं मुझसे इलाहाबाद चलने को ना कहे तो क्या करूँगी। इस बीच में जब उसने लाल बिहारी को दरवाजे पर खड़े हुए यह कहते हुए पाया, मुझसे अपराध हो गया है, मुझे क्षमा कर दो, तो उसका रहा सहा क्रोध भी पानी हो गया। वह रोने लगी। मन का मैल धोने के लिए नयन जल से उपयुक्त कोई और वस्तु नहीं है। श्रीकंठ को देखकर आनंदी ने कहा, लाला बाहर खड़े बहुत रो रहे हैं। श्रीकंठ, तो मैं क्या करूं? आनंदी, भीतर बुला लो, मेरी जीभ में आग लगी, मैंने कहाँ से यह झगड़ा उठाया। श्रीकंठ, मैं ना बुलवाऊंगा।
आनंदी, पछताओगे, उन्हें बहुत गलानी हो गई है, ऐसा न हो कहीं चल दें। श्रीकंठ ना उठे। इतने में लाल बिहारी ने फिर कहा, भाभी भैया से मेरा प्रणाम कह दो, वह मेरा मुंह नहीं देखना चाहते, इसलिए मैं भी अपने मुंह उन्हें ना दिखाऊंगा। लाल बिहारी इतना कहकर लौट पड़ा और शीघ्रता से दरवाजे की ओर ली। अंत में आनंदी कमरे से निकली और उसका हाथ पकड़ लिया। लाल बिहारी ने पीछे फिरकर देखा, आंखों में आंसू भरे बोला, मुझे जाने दो। आनंदी, कहाँ जाते हो? लाल बिहारी, जहाँ कोई मेरा मुंह ना देखे। आनंदी, मैं न जाने दूंगी। लाल बिहारी, मैं तो तुम लोगों के साथ रहने योग्य ही नहीं हूँ। आनंदी, तुम्हें मेरी सौगंध है, अब एक पग भी आगे ना बढ़ाना। लाल बिहारी, जब तक मुझे यह न मालूम हो जाए कि भैया का मन मेरी तरफ से साफ हो गया है, तब तक मैं घर में कदाचित नहीं रहूँगा। आनंदी, मैं ईश्वर को साक्षी देकर कहती हूँ कि तुम्हारी ओर से मेरे मन में तनिक भी मैल नहीं है। आप श्रीकंठ का हृदय भी पिघला। उन्होंने बाहर आकर लाल बिहारी को गले लगा लिया। दोनों भाई खूब फूट फूट कर रोए। लाल बिहारी ने सिसकते हुए कहा, भैया भैया आप कभी मत कहना कि तुम्हारा मुंह ना देखूंगा। इसके सिवा आप जो दंड देंगे मैं सहज स्वीकार करूंगा। श्रीकंठ ने कांपते हुए सर में कहा, लल्लू, इन बातों को बिल्कुल भूल जाओ, ईश्वर चाहेगा तो फिर ऐसा अवसर ही ना आवेगा। बेनीमाधव सिंह बाहर से आ रहे थे। दोनों भाइयों को गले मिलते देखकर आनंद से पुलकित हो गए। बोल उठे, बड़े घर की बेटियां ऐसी ही होती हैं, बिगड़ता हुआ काम बना लेती हैं। गांव में जिसने यह वृत्तांत सुनी, उसी ने इन शब्दों में आनंदी की उदारता को सहारा। बड़े घर की बेटियां ऐसी ही होती हैं। कहानी सुनने के लिए धन्यवाद।